Welcome to mastermind of GK. एक बार फिर से आप लोग का स्वागत है Mastermind Of Gk में। फ्रेंड्स, आज इस वीडियो में बिहार एसएससी जो 3rd CGL का एग्जाम होने वाला है 23 और 24 दिसंबर, उसके लिए महत्वपूर्ण जीके जीएस का प्रैक्टिस सेट लेकर आया हूं। इसमें टोटल 50 महत्वपूर्ण प्रश्न है फ्रेंड्स, जिस जो परीक्षा में आने की पूरी संभावना है। तो पूरा वीडियो आप लोग शुरू से लास्ट तक जरूर देखिएगा। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक जरूर करिएगा फ्रेंड्स, और चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को जरूर दबा दीजिएगा, ठीक है फ्रेंड्स। और इस तरह का और प्रैक्टिस सेट अगर आपको चाहिए फ्रेंड्स तो हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा। तो चलिए फटाफट 50 महत्वपूर्ण सवाल देख लेते हैं। सभी प्रश्न काफ़ी महत्वपूर्ण है एग्जाम के दृष्टिकोण से। आज का पहला सवाल है, निम्नलिखित में से कौन जीडीपी अपस्फीति कारक कहलाता है? ठीक है, इकोनॉमिक्स का क्वेश्चन है। इनमें से कौन है जो जीडीपी अपस्फीति कारक कहलाता है? पहला का करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, अवास्तविक से वास्तविक जीडीपी का अनुपात। ठीक है फ्रेंड्स, अवास्तविक से वास्तविक जीडीपी का अनुपात क्या कहलाता है? तो अपस्फीति कारक कहलाता है। दूसरा नंबर सवाल है, आप लोग गेस भी करते चलिएगा, जितना टाइम में मैं प्रश्न पढ़ता हूँ उतना टाइम में इसका आंसर गेस कीजिएगा। दूसरा नंबर सवाल है, कौन सी संस्था नज़र रखती है कि बैंक वास्तव में नगद शेष बनाए हुए है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। तो देखिए ये फ्रेंड्स आपका आरबीआई रखती है, ठीक है, कौन सा? आरबीआई यानी भारतीय रिजर्व बैंक। ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर होगा। कौन सी संस्था है जो नज़र रखती है कि बैंक वास्तव में नगद शेष बनाए हुए है या नहीं है? तो ये भारतीय रिजर्व बैंक नज़र रखती है। तो दो का करेक्ट आंसर बी हो गया। तीसरा नंबर सवाल आपका है, निम्नलिखित में से किस देश के पास लिखित संविधान नहीं है? ठीक है, चार ऑप्शन दिया हुआ है फ्रेंड्स, फटाफट गेस करें किस कहाँ का है जो संविधान है जो लिखित नहीं है। तो आपका देखिए संयुक्त राज्य अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया, बांग्लादेश, भारत, ये सब का तो लिखित है फ्रेंड्स। यूनाइटेड किंगडम, ठीक है, ब्रिटेन यानी यूके का, किसका? तो यूके का जो आपका संविधान है वो लिखित संविधान नहीं है। तो पहला का करेक्ट, तीसरा का correct answer option number A हो जाएगा, ठीक है फ्रेंड्स। और देखिए आपका यूके एंड ब्रिटेन के संविधान से संसदीय प्रणाली भारत में लिया गया है, ये आप लोग याद रखिए, क्वेश्चन पूछा जाता है। तो तीन का correct answer option number A होगा आपका, यूके यानी यूनाइटेड किंगडम का संविधान है जो लिखित नहीं है। चौथा नंबर सवाल को देखिए, चौथा नंबर सवाल आपका है कि भारत के सर्वोच्च न्यायालय के निर्णय के संबंध में निम्न में से निम्न में से क्या सही है? ठीक है, देखिए बिल्कुल इस टाइप का क्वेश्चन आपको देखने को मिलेगा सचिवालय एग्जाम में फ्रेंड्स। चौथा नंबर सवाल आपका है कि भारत के सर्वोच्च न्यायालय के निर्णय के संबंध में निम्न में से क्या सही है? तो चार का करेक्ट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर ए, सर्वोच्च न्यायालय को अपने निर्णय को परिवर्तित करने का अधिकार है। ठीक है, तो सर्वोच्च न्यायालय को अपने निर्णय, जो निर्णय दे देता है उसमें परिवर्तन करने का अधिकार है, ये बिल्कुल आपका सही है। क्वेश्चन यही पूछा जा रहा था ना कि इसमें से कौन है जो आपका सही है, तो चार का correct answer option number A हो जाएगा। बाकी देखिए सर्वोच्च न्यायालय को अपने निर्णय में परिवर्तित करने का अधिकार नहीं है, ये बिल्कुल गलत है, आपका अधिकार है। तो करेक्ट आंसर आपका ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। चलिए पांचवा नंबर सवाल को देखिए, तक्षशिला विश्वविद्यालय किन दो नदियों के बीच स्थित है? क्वेश्चन आप सुनेंगे, तक्षशिला का नाम भी सुने होंगे फ्रेंड्स। तो देखिए पाँच का जो करेक्ट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स ऑप्शन ए सिंधु तथा झेलम नदियों के बीच में स्थित है। बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट सवाल एग्जाम के दृष्टिकोण से। तक्षशिला विश्वविद्यालय किन दो नदियों के बीच स्थित था? तो ये सिंधु और झेलम नदियों के बीच स्थित था। छठा नंबर सवाल को देखिए, कह रहा है फ्रेंड्स निम्नलिखित में से किस पदार्थ का ओडिशा की बादाम पहाड़ खानों में खनन किया जा रहा है? ठीक है, निम्नलिखित में से किस पदार्थ का उड़ीसा की बादाम पहाड़ में खानों में खनन किया जा रहा है? उड़ीसा का जो बादाम पहाड़ इसमें खनन का कार्य जारी है फ्रेंड्स, तो किस पदार्थ का यानी किस चीज़ के लिए किया जा रहा है, कौन सा खनिज वहाँ पाया जाएगा? तो छह का जो करेक्ट आंसर है friends option number D hematite के लिए वहाँ खनन किया जा रहा है। सातवां नंबर सवाल को देखिए, दोरा दोराबजी टाटा द्वारा Tata iron and steel company TISCO, ठीक है, की स्थापना किस वर्ष की गई थी? ये क्वेश्चन बहुत बार एग्जाम में पूछा भी गया है सात का। तो देखिए फ्रेंड्स इसका करेक्ट आंसर होगा ये आपका जो टिस्को है यानी Tata iron and steel company की स्थापना जो हुआ था उन्नीस सौ सात ईस्वी में हुआ था फ्रेंड्स, छब्बीस अगस्त, डेट याद रखिएगा छब्बीस अगस्त उन्नीस सौ सात में इसकी स्थापना हुई थी। ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो छब्बीस अगस्त उन्नीस सौ सात को जमशेदपुर में दोराबजी टाटा द्वारा इसकी स्थापना की गई थी, ठीक है, दोराबजी टाटा के द्वारा इसकी स्थापना की गई थी उन्नीस सौ सात ईस्वी में। आठ नंबर सवाल को देखिए कि बिहार में बिहान ऐप का संबंध किस क्षेत्र से, बहुत इंपॉर्टेंट सवाल। ये देखिए बिहान ऐप है जो आपका बिहार से संबंधित है, तो किससे ये है संबंधित ऐप है जो आठ का, ये देखिए कृषि से, एग्रीकल्चर से रिलेटेड है, ठीक है, याद रखिएगा बिहार में जो बिहान ऐप, कौन सा वे ऐप, तो बिहान ऐप है वो कृषि से संबंधित है। तो डी आठ का करेक्ट आंसर हो जाएगा। नौवां नंबर सवाल को देखिए कि भारत के कच्छ का रण किसके लिए प्रसिद्ध है? तो भारत का जो कच्छ का रण है वो देखिए वहाँ पर ज्वारीय मिट्टी के मैदान के लिए प्रसिद्ध है, इसलिए ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर है। कच्छ कहाँ गुजरात में पड़ता है फ्रेंड्स, तो नौ का correct answer option number A हो जाएगा। दसवां नंबर सवाल को देखिए, दस नंबर सवाल आपका है कि वाणिज्य बैंक निम्नलिखित में से किस प्राथमिकता क्षेत्र को ऋण देता है? ठीक है, वाणिज्य बैंक जो कमर्शियल बैंक होता है तो किस प्राथमिकता क्षेत्र को ऋण प्रदान करता है? दस का करेक्ट आंसर हो जाएगा friends option number B A, कृषि, लघु उद्योग और कमजोर तबके के लिए ऋण प्रदान करता है। ग्यारह नंबर सवाल देखिए, भारतीय रिजर्व बैंक का लेख वर्ष क्या है? ठीक है, लेखा वर्ष क्या है, बहुत इंपॉर्टेंट सवाल, ये भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है। तो देखिए फ्रेंड्स अभी भारतीय जो आरबीआई इसका लेखा वर्ष कब कर दिया हो गया है, तो जुलाई से जून है। ऑप्शन नंबर बी ग्यारह का करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, भारतीय रिजर्व बैंक का लेखा वर्ष जुलाई से जून है। ठीक है फ्रेंड्स, देखिए फ्रेंड्स, इसका जो स्थापना भी कभी-कभी पूछा जाता है, तो 1 अप्रैल 1935 को अपनी स्थापना हुआ था इसका आरबीआई का, तो ये भी आप लोग याद रखिएगा और ये इंपॉर्टेंट है, सभी याद रखिए कि जून, जुलाई से जून तक इसका लेखा वर्ष है आरबीआई का। बारह नंबर सवाल को देखिए, यदि कोई देश अपनी मुद्रा का अवमूल्यन करता है तो क्या होगा। देखिए इस टाइप का सवाल सीजीएल में पूछा जा सकता है फ्रेंड्स, बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है। तो देखिए यदि कोई देश अपनी मुद्रा का अवमूल्यन करता है तो क्या होगा, इसका निर्यात सस्ता तथा आयात महंगा हो जाएगा। जब कोई भी देश जो मुद्रा है उसका अवमूल्यन करेगा तो क्या होगा, निर्यात हो जाएगा सस्ता हो जाएगा और आयात है जो क्या हो जाएगा, महंगा हो जाएगा। चलिए तेरह नंबर सवाल को देखें कि जीडीपी सूचकांक के क्षेत्रवार वितरण से किसका मापन किया जा सकता है। जीडीपी सूचकांक के क्षेत्रवार वितरण से, तो तेरह का करेक्ट आंसर क्या होगा, गेस कीजिएगा इसका करेक्ट आंसर क्या होगा। तो तेरह का जो करेक्ट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर आपका बी हो जाएगा, ठीक है, देश का आर्थिक विकास का। चलिए चौदह नंबर सवाल देखिए, रागिनी किस राज्य की लोकप्रिय गीत शैली है। रागिनी का नाम सुने होंगे आप लोग, तो चौदह का करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, रागिनी है जो हरियाणा की लोकप्रिय लोकप्रिय गीत शैली है, तो ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। पंद्रह नंबर सवाल को देखिए, पंद्रह नंबर सवाल आपका, निम्न में से कौन सी सीमा रेखा रेड क्लिफ रेखा कहलाती है। चलिए रेड क्लिफ रेखा, इसका जवाब सभी को पता होना चाहिए, मेरे ख्याल से आप लोग गेस सही भी किए होंगे। भारत और पाकिस्तान का हो जाएगा ना रेड क्लिफ रेखा। सोलह नंबर सवाल का देखिए, पंद्रह का करेक्ट आंसर सी। सोलह नंबर सवाल देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म गलत है, इसमें से कौन सा एक युग्म है जो गलत है सोलह नंबर सवाल का, ठीक है। अमजद अली खान तबला दिया है, उस्ताद बिस्मिल्लाह खान सहनाई, हेमा मालिनी भारतनाट्यम, शंभू महाराज कथक। देखिए आपका इसमें पहला ही गलत है, ठीक है फ्रेंड्स, अमजद अली खान का रहा, ठीक है। अमजद अली खान एक भारतीय शास्त्रीय संगीतकार हैं जो सरोद बजाते हैं, ठीक है। ये क्या बजाते हैं, अमजद अली खान तबला नहीं बजाते हैं, ये क्या बजाते हैं, तो ये सरोद, याद रखिएगा इंपॉर्टेंट है, ये सरोद वादक है ना कि तबला वादक है, तो यही ऑप्शन है जो आपका गलत है। बाकी सभी लोग याद रखिएगा, ये पूछा जाता है कि उस्ताद बिस्मिल्लाह खां किस वाद्य यंत्र से संबंधित है, ये शहनाई बजाते हैं। और हेमा मालिनी कौन सा नृत्य करती थी, शास्त्रीय नृत्य भारतनाट्यम करती थी। शंभू महाराज है जो कथक से संबंधित है, एक बिरजू महाराज भी है जो कथक के बहुत ही फेमस नृत्यक थे, तो वो भी याद रखिएगा। शंभू महाराज और बिरजू महाराज दोनों जो कथक से थे, सब याद रखिए, इससे एक प्रश्न आपको पूछा जाएगा। सत्रह नंबर सवाल को देखें कि निम्नलिखित में से कौन सही ढंग से मेल नहीं खाता है, इसमें कौन सा सही ढंग से मेल नहीं खा रहा है, तो देखिए चक हाओ काला चावल मणिपुर, ये तो अब सही है फ्रेंड्स, वहाँ होता है। बंदर लड्डू आंध्र प्रदेश, ये भी आपको सही लग रहा है। अरनुमुल्ला कनादी आंध्र प्रदेश, और वर्धमान सीताभोग पश्चिम बंगाल। तो देखिए ऑप्शन नंबर सी है जो मेल नहीं खा रहा है, ठीक है, सत्रह का। भारत में दूसरा दूसरा जीआई टैग है जो अरनुमुल्ला कनादी, ठीक है, को दिया गया था, जो कि एक दर्पण होता है और केरल में बनाया गया था, ना कि आंध्र प्रदेश में, ठीक है फ्रेंड्स। तो ये इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, ये है जो आपका मेल नहीं खा रहा है सही ढंग से, बाकी सभी मेल खा रहा है। चलिए अठारह नंबर सवाल को देखिए कि एफ ए ओ किसकी एजेंसी है, ठीक है। अठारह का करेक्ट आंसर क्या होगा? तो देखिए इसका हो जाएगा अठारह का correct answer option number U N A का हो जाएगा फ्रेंड्स, ठीक है। ये आपका है जो एफ ओ किसकी एजेंसी है, तो ये आपका यू एन ओ का यानी संयुक्त राष्ट्र का हो जाएगा फ्रेंड्स। संयुक्त राष्ट्र संघ का खाद्य और कृषि संगठन को क्या कहते हैं? एफ ए क्यू कहते हैं, एफ ए ओ कहते हैं, सॉरी एफ ए ओ, ये फुल फॉर्म इसका ही हुआ ना आपका, संयुक्त राष्ट्र का खाद्य और कृषि संगठन। तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर यू एन ओ का ही ये आपका एजेंसी है। तो अठारह का correct answer option number B हो जाएगा। उन्नीस नंबर सवाल को देखिए, उन्नीस नंबर सवाल है विश्व महासागर दिवस कब मनाया जाता है? बहुत अच्छा सवाल उन्नीस का। तो देखिए आपका ये आठ जून को, ठीक है, आठ जून को है जो विश्व महासागर दिवस वर्ल्ड ओशियन डे मनाया जाता है। उन्नीस का करेक्ट आंसर बी हो जाएगा। बीसवां नंबर सवाल को देखिए, स्वतंत्र भारत के लिए व्यक्तिगत रूप से पहला ओलंपिक पदक किसने जीता था? स्वतंत्र भारत के लिए व्यक्तिगत रूप से पहला ओलंपिक पदक किसने जीता था? मेरे ख्याल से इसका सभी को पता होगा फ्रेंड्स। तो देखिए के डी यादव ने कब जीता था? उन्नीस सौ बावन में ही जीता था, ठीक है। तो इसका correct answer option number B हो जाएगा। स्वतंत्र भारत के लिए व्यक्तिगत रूप से पहला ओलंपिक पदक जीतने वाला कौन था? के डी यादव था। ये के डी यादव जो उन्नीस सौ बावन के हेलसिंकी समर ओलंपिक में रेसलिंग में कांस्य पदक जीता था, ठीक है, शुरुआत किया था। तो कांस्य पदक ये जीता था के डी यादव, याद रखेंगे सभी लोग। अगला सवाल को देखिए, द्वितीय बौद्ध संगीति का आयोजन कहाँ हुआ था? ठीक है, सभी बौद्ध संग, बौद्ध संगीति से एक प्रश्न आपको सचिवालय सहायक में आने वाला है, तो सभी क्लियर रखिएगा। द्वितीय बौद्ध संगीति का आयोजन कहाँ हुआ था? ये किसका करेक्ट आंसर गेस करिए। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा friends option number A Vaishali में हो जाएगा। चलिए सभी का एक बार मैं रिपीट कर देता हूँ फ्रेंड्स, और किसके शासनकाल में हुआ था ये भी मैं रिपीट कर देता हूँ, तो याद रखिएगा। पहला बौद्ध संगीति का आयोजन हुआ था जो राज, राजगृह में हुआ था अजात शत्रु के शासनकाल में। दूसरा बौद्ध संगीति का आयोजन वैशाली में हुआ था फ्रेंड्स काला शोक के शासनकाल में। तीसरा बौद्ध संगीति पाटलिपुत्र में हुआ था किसके से? तो आपका अशोक के शासनकाल में। और लास्ट चौथा हुआ था जो कहाँ हुआ था फ्रेंड्स, तो कश्मीर के कुंडलमन में हुआ था कनिष्क के शासनकाल में, चतुर्थ। सभी याद रखिएगा। तो यहाँ द्वितीय बौद्ध संगीति पूछ रहा था ना, तो द्वितीय वैशाली में हो जाएगा। अगला फ्रेंड्स, चंपा किस महा महाजनपद की राजधानी थी? क्वेश्चन बहुत बार एग्जाम में और बहुत सारे एग्जाम में पूछा गया है। तो चंपा किस महाजनपद की थी? तो अंग की ना। बाईस का correct answer option number D हो जाएगा। इसका कोई पूछता है फ्रेंड्स, इसका सभी आप लोग याद रखिएगा। महाजनपद जो था फ्रेंड्स आपका सोलह, तो उसमें काशी का जैसे वाराणसी था, कोसल का श्रावस्ती था, अंग का चंपा, वज्जी का आपका हो जाएगा वैशाली, ठीक है, ये सब याद रखिएगा।
चलिए अगला सवाल देखते हैं। अगला सवाल हो गया तेईस नंबर सवाल को देखिए, किस प्राचीन नगर के अवशेष कुम कुम्रहार स्थल से प्राप्त हुए हैं? तो तेईस का correct answer option number B Pataliputra हो जाएगा, ठीक है। चौबीस नंबर सवाल को देखें, फिर से एक बार देख लें कि किस प्राचीन नगर के अवशेष कुम्र कुम्रहार स्थल से प्राप्त हुआ है, तो पाटलिपुत्र इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। चौबीस नंबर सवाल को देखें कि उपनिषदों की फारसी में अनुवाद किस मुगल सम्राट के शासनकाल में हुआ था, ठीक है। उपनिषद क्वेश्चन पूछा जाता है कि उपनिषद क्या है, तो किसका विषय वस्तु है, तो ये दर्शन शास्त्र का है, सभी लोग याद रखिए। उपनिषद किसका विषय वस्तु है, तो दर्शन शास्त्र का है। तो उपनिषद का फारसी में अनुवाद किस मुगल सम्राट के शासनकाल में हुआ था, तो चौबीस का correct answer option number A Shahjahan के शासनकाल में हुआ था। अगला सवाल को देखिए, आदि ग्रंथ अथवा गुरु ग्रंथ साहेब का संकलन निम्न में से किसने किया था, ठीक है। तो ये सभी को पता होगा फ्रेंड्स, आदि ग्रंथ क्या हो जाएगा, अर्जुन देव। पच्चीस का correct answer option number D होगा। याद रखिएगा, ट्रिक से भी याद रहता है, आदि ग्रंथ अर्जुन देव। देखिए यहाँ पर कॉमन हो जाता है अर्जुन और आदि, ये तो याद रहेगा। अगला सवाल को देखिए, poverty and the un British rule in India नामक पुस्तक किसने, तो इसका तो जवाब सभी का आ गया होगा जुआ पे, दादा भाई नौरोजी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला सवाल को देखिए, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के सर्वप्रथम मुस्लिम अध्यक्ष कौन थे? भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस से दो प्रश्न आपको एग्जाम में हंड्रेड परसेंट आने वाला है फ्रेंड्स, दो या तीन प्रश्न पूछा जाएगा। इसका संस्थापक कौन था, कौन सा अधिवेशन कहाँ हुआ था, उसका अध्यक्ष कौन था, सभी लोग कंप्लीट करके रखेंगे। और आप लोग फ्रेंड्स, आप लोग अगर एप्लीकेशन मेरा डाउनलोड नहीं किए हैं तो डाउनलोड कर लें, उससे कम से कम सीजीएल में पचास प्रश्न तो पक्का आने वाला है फ्रेंड्स, इसलिए आप लोग एप्लीकेशन जरूर डाउनलोड कर लीजिएगा। लिंक उसका इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, नहीं तो प्ले स्टोर में Mastermind Of Gk लिखिएगा तो आ जाएगा। इसमें बहुत सारा टॉपिक वाइज भी जीके दिया हुआ है। सत्ताईस का करेक्ट आंसर क्या होगा फ्रेंड्स, कह रहा है ना कि सर्वप्रथम मुस्लिम अध्यक्ष ने, तो बदरुद्दीन तैयबजी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। सत्ताईस का correct answer option number D हो जाएगा, ठीक है। अगला सवाल को देखते हैं, मार्ले मिंटो सुधार बिल किस वर्ष में पारित किया गया था? मार्ले मिंटो तो आप लोग को याद होगा फ्रेंड्स कब हुआ था, मार्ले मिंटो बिल किस वर्ष में पारित किया गया था, ठीक है। देखिए ये भारत परिषद अधिनियम उन्नीस सौ नौ में तो ये आया था, ठीक है फ्रेंड्स, मार्ले मिंटो सुधार अधिनियम भी कहा जाता है। तो इस अधिनियम को ब्रिटिश संसद द्वारा जो पारित किया गया था उन्नीस सौ ग्यारह ईस्वी में किया गया था, इसमें कन्फ्यूज नहीं होएगा, पारित पूछ रहा है ना, तो ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। देखिए औपचारिक रूप से भारतीय ये अधिनियम है जो उन्नीस सौ नौ को ही मार्ले मिंटो सुधार कहा जाता है, लेकिन अगर पूछे कि किस वर्ष पारित हुआ था तो उन्नीस सौ ग्यारह इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला सवाल देखिए, उनतीस नंबर सवाल है, निम्नलिखित सत्याग्रहों में से किसका नेतृत्व महात्मा गांधी ने नहीं किया था? उनतीस का, तो उनतीस का जो करेक्ट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर से सी हो जाएगा, ठीक है। ये बारदोली वाला का है जो आपका महात्मा गांधी ने किया था, बाकी भारत छोड़ो आंदोलन, सविनय अवज्ञा आंदोलन खेड़ा का किया था। अगला सवाल देखिए, बम्बई में अखिल भारतीय व्यापार संघ कांग्रेस की स्थापना कब हुई थी? इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर ए, सन 1920 ईस्वी में बम्बई में अखिल भारतीय व्यापार संघ की स्थापना हुई थी। अगला सवाल को देखिए, इकतीस नंबर सवाल की निम्नलिखित में से किस एक आंदोलन के साथ अरुणा आसफ अली जुड़ा हुआ है? अरुणा आसफ अली का नाम आप लोग सुने होंगे, तो ये देखिए जुड़ा हुआ है भारत छोड़ो आंदोलन से ही जुड़े हुए, तो ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। बत्तीस नंबर सवाल को देखिए फ्रेंड्स कि निम्नलिखित में से कौन सा सुमेलित नहीं है? ये दर्रा का नाम है, इधर राज का नाम है। तो बत्तीस नंबर सवाल को देखिए तो देखिए जेल जेलेपला दर्रा सिक्किम में तो सुमेलित है, माना और नीति उत्तराखंड ये भी आपका सिपकीला ये जम्मू कश्मीर ये गलत है, ठीक है फ्रेंड्स, क्योंकि सिपकीला है जो आपका हिमाचल प्रदेश में का में पड़ता है, ना कि आपका जम्मू कश्मीर में, तो यही इसका करेक्ट आंसर होगा, ये सुमेलित नहीं। बाकी बमडिल्ला है जो अरुणाचल प्रदेश है आपका सही है। तो बत्तीस का करेक्ट आंसर सी हो जाएगा। तैंतीस नंबर सवाल को देखिए, तैंतीस नंबर सवाल आपका है कि निम्न में से कौन सा द्वीप भारतीय तटरेखा के सुदूरवर्ती द्वीप की श्रेणी में आता है? तैंतीस का correct answer option number C हो जाएगा, मिनिकोया इसका करेक्ट आंसर होगा, ठीक है। कौन सा द्वीप भारतीय तटरेखा के सुदूरवर्ती द्वीप की श्रेणी में आता है? तो मिनिकोय द्वीप है जो आता है, ठीक है फ्रेंड्स। चौंतीस नंबर सवाल, बिहार के किस जिले में गंगा नदी सबसे लंबी है? बहुत इंपॉर्टेंट सवाल और बिल्कुल एग्जाम में पूछे जाने वाला। तो देखा जाए फ्रेंड्स सबसे अधिक लंबाई जो बिहार में गंगा का है वो पटना में है, तो ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर होगा, पटना जिला इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। पैंतीस नंबर सवाल को देखिए, पैंतीस नंबर सवाल है, निम्न में से कौन सा वृक्ष समुद्र तल में सर्वाधिक ऊंचाई पर पाया जाता है? समुद्र तल में, बहुत अच्छा सवाल ये भी है। तो देखिए देवदार का नाम सुने होंगे फ्रेंड्स, देवदार का वृक्ष पश्चिमी हिमालय में 1500 से लगभग 2500 मीटर की ऊंचाई के मध्य पाए जाने वाला शीतोष्ण वनों के प्रमुख उत्पाद है। तो निम्न में से कौन सा वृक्ष समुद्र तल में सर्वाधिक ऊंचाई पर पाया जाता है? तो देवदार इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, समुद्र तल से सबसे ज़्यादा ऊंचाई पर यही होता है, देवदार पाया जाता है। छत्तीस नंबर सवाल को देखिए, निम्न में से कौन सा बाधा बांध नर्मदा नदी पर नहीं है? तो नर्मदा नदी पर कौन सा बांध नहीं है, गेस करें इसका करेक्ट आंसर क्या होगा। तो देखिए बाण सागर बांध है जो नहीं है, बाकी बरगी, इंदिरा सागर और ओंकारेश्वर ये सभी है जो नर्मदा नदी पर है, जबकि आपका जो फ्रेंड्स आपका छत्तीस का करेक्ट आंसर बाण सागर, बाण सागर है जो इस पे आपका नहीं है छत्तीस का, ठीक फ्रेंड्स। देखिए बाण सागर इस पे नहीं है, बाण सागर कहाँ पड़ता है फ्रेंड्स? तो ये देखिए बाण सागर है जो मध्य प्रदेश के शहडोल जिले में सोन नदी पर है, ठीक है। ये ये भी पूछा जाता है, तब बाण सागर एक क्वेश्चन इसका ध्यान से याद रखिएगा। ये सभी बाकी तो तीन है जो आपका नर्मदा नदी पे है, लेकिन ये बाण सागर है ना, तो ये यहाँ बाण सागर बांध है जो कहाँ पड़ता है फ्रेंड्स? तो ये आपका मध्य प्रदेश के शहडोल जिले में पड़ता है। और कौन सा नदी पर यह है? तो सोन नदी पर। ये क्वेश्चन देखने को मिलेगा आपको कहीं पे कि बाण सागर है जो बांध किस नदी पे है? तो सोन नदी पर है, ठीक है।
तो ये भी याद रखिएगा। सैंतीस नंबर, मीठी वृद्धि परमाणु ऊर्जा संयंत्र निम्नलिखित में से किस देश के सहयोग से स्थापित किया जाएगा? ठीक है, फ्यूचर में होने वाला है। तो सैंतीस का करेक्ट आंसर ये आपका हो जाएगा संयुक्त राज्य अमेरिका यूएसए के सहायता से। अड़तीस नंबर सवाल देखिए, बिहार में डालमिया नगर किसके लिए प्रसिद्ध है? बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन फ्रेंड्स पूछा जा सकता है अड़तीस का। तो देखिए सीमेंट के लिए डालमिया नगर है जो आपका सीमेंट के लिए फेमस है, इसलिए option number B correct answer होगा। उनचालीस नंबर सवाल, निम्नलिखित में से किस राज्य में सबरीमाला स्थित है? ठीक है, उनचालीस का, तो उनचालीस का जो करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, केरला राज्य में सबरीमाला पड़ता है। अगला सवाल को देखिए, चालीस नंबर सवाल, निम्नलिखित पर्वतों में से कौन सा इटली में अवस्थित है? इटली में इसमें से कौन सा पर्वत है जो स्थित है? चालीस का करेक्ट आंसर यह हो जाएगा ईपी नाइन। ठीक है, ईपी नाइन है जो पर्वत है इटली में पड़ता है। इकतालीस नंबर सवाल को देखें, इकतालीस नंबर सवाल आपका है, निम्नलिखित में से कौन पक्षियों का महाद्वीप के नाम से जाना जाता है? बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है। इकतालीस का correct answer option number C हो जाएगा, दक्षिण अमेरिका को पक्षियों का द्वीप भी कहा जाता है। देखिए जीके जीएस कॉमन होता है फ्रेंड्स, ये सभी प्रश्न है जो आपका सभी प्रकार के प्रतियोगिता परीक्षा में इंपॉर्टेंट, इसलिए सभी स्टूडेंट जरूर देखें। इकतालीस का correct answer option number C हो जाएगा। बयालीस नंबर सवाल को देखें, निम्न निम्नांकित में से किस किसका सुमेल नहीं है, यानी इसमें से कौन है जो सुमेलित नहीं है बयालीस का? तो देखिए एनू जो है आपका जनजाति जापान में पाया जाता है, मसाई है जो आपका केन्या में भी आपका सुमेलित है फ्रेंड्स, बुशमैन दक्षिणी अफ्रीकी संघ, ये आपका गलत लग रहा है क्योंकि ये कालाहारी मरुस्थल में पाया जाता है। पापुआंस न्यू गिनी ये भी सही है। तो बयालीस का करेक्ट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर बी हुआ, बुशमैन दक्षिण अफ्रीकी संघ में नहीं पाया जाता है। ये जो बुशमैन है जो कहाँ पड़ता है फ्रेंड्स, तो ये आपका ये पड़ता है कालाहारी मरुस्थल में पड़ता है ना, जी हाँ बुशमैन। और ये जो आपका जाम्बाबिया हो गया, जिम्बाब्वे में ये सब करता है, प्रमुख जनजाति बुशमैन है। जो देखा जाए तो फ्रेंड्स देश में देखा जाए तो आपका जाम जाम्बिया हो गया, जिम्बाब्वे हो गया, नामीबिया हो गया, बोत्सवाना हो गया, ठीक है, यहाँ पर पड़ता है। और खास करके देखा अगर किस मरुस्थल में, तो आपका कालाहारी मरुस्थल में ये पाया जाता है। पूछा जाता है बुशमैन जनजाति किस मरुस्थल में पाए जाते हैं, तो आपका कालाहारी याद रखिएगा। तैंतालीस नंबर सवाल को देखें, बिहार में चमड़ा उद्योग कहाँ नहीं है? ठीक है, तैंतालीस का पूछ रहा है कहाँ नहीं है, तो मोकामा में तो है, गया में भी आपका है फ्रेंड्स, दीघा में पड़ता है, आरा में नहीं है। ठीक है, आरा में है जो बिहार में आपका चमड़ा उद्योग नहीं है। ठीक है, इसमें टोटल हम लोग पचास प्रश्न करने वाले हैं, छः प्रश्न आपका और बच रहा है फ्रेंड्स। चलिए वीडियो को लाइक नहीं किया फ्रेंड्स तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। चौवालीस नंबर सवाल को देखें, चौवालीस नंबर सवाल है, निम्नलिखित में से कौन सा राष्ट्रीय राजमार्ग बिहार से नहीं जाता है? चौवालीस का, तो देखिए आपका एन एच एट्टी वन तो जाता है एन एच थर्टी भी जाता है, एन एच एटी ये आपका नहीं जाता है, एन एच फिफ्टीन है जो नहीं जाता है, ठीक है फ्रेंड्स। राष्ट्रीय राजमार्ग एन एच फिफ्टीन नहीं जाता है। भारत में एक राष्ट्रीय राजमार्ग है ये आपका एन एच फिफ्टीन, ये जो असम में बैहाटा से शुरू होता है ना कि आपका बिहार से। तो यहाँ correct answer option number A हो जाएगा। चलिए पैंतालीस नंबर सवाल को देखिए, कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा सही ढंग से मेल नहीं खाता है पैंतालीस का। तो पैंतालीस का देख ले, नौवीं पंचवर्षीय योजना, देखिए बहुत ही इंपॉर्टेंट सवाल, इसमें बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। पैंतालीस का नौवीं पंचवर्षीय योजना का शासनकाल यह है तो बिल्कुल सही है। दसवीं पंचवर्षीय योजना का 2002 से 7 ये भी सही है। ग्यारहवीं पंचवर्षीय योजना का 2007 से 12 ये भी सही है। आठवीं पंचवर्षीय योजना उन्नीस सौ पंचानवे से ये आपका गलत है, ठीक है फ्रेंड्स। पैंतालीस का डी हो जाएगा, क्योंकि आठवीं पंचवर्षीय योजना का जो शासनकाल था उसको मैं बता देता हूँ वो क्या था फ्रेंड्स आपका उन्नीस सौ बानवे, ठीक है, याद रखिए उन्नीस सौ बानवे से उन्नीस सौ संतानवे था, ना कि आपका पंचानवे से दो हज़ार था सातवीं आठवीं का। तो आठवीं पंचवर्षीय का जो शासनकाल था क्या था, तो उन्नीस सौ बानवे से संतानवे। यहाँ पर बताया जा रहा है क्या पंचानवे से दो हज़ार, इसलिए ये आपका सुमेलित सही नहीं। तो ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर होगा। छियालीस नंबर सवाल को देखिए कि निम्न में से कौन सी संस्था विश्व बैंक समुदाय का अंग नहीं है, ठीक है, विश्व बैंक समुदाय का अंग नहीं है। छियालीस का करेक्ट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स आपका, एक मिनट फ्रेंड्स, यहाँ पर आपका चौवालीस का ये हो गया था, पैंतालीस का बताया फ्रेंड्स हमें भी डी, और छियालीस का, तो छियालीस का जो करेक्ट आंसर होगा friends option number B W T O. निम्न से कौन सी संस्था विश्व बैंक समुदाय का अंग नहीं है, तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स आपका ऑप्शन नंबर छियालीस का बी डब्ल्यू टी ओ, ठीक है फ्रेंड्स। डब्ल्यू टी ओ है जो आपका विश्व बैंक समुदाय का अंग नहीं है। डब्ल्यू टी ओ क्या है, विश्व व्यापार संगठन भी कह सकते हैं फ्रेंड्स, विश्व बैंक समुदाय का अंग ये नहीं है, याद रखिए डब्ल्यू टी ओ। सैंतालीस नंबर सवाल को देखिए, सैंतालीस नंबर सवाल आपका है कि निम्नलिखित में से कौन सा कर जीएसटी द्वारा समाप्त कर दिया गया। बहुत इंपॉर्टेंट और मुझे पूरा विश्वास है फिर से प्रश्न आपको एग्जाम में पूछा जा सकता है सैंतालीस का। तो देखिए ये है जो आपका निगम कर, धन कर, आय कर, सेवा कर। देखिए सेवा कर है जो फ्रेंड्स आपका जीएसटी द्वारा समाप्त कर दिया गया। सैंतालीस का करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर ये हो जाएगा, ठीक है फ्रेंड्स। जीएसटी भारत में लागू सभी अप्रत्यक्ष करों को समाप्त करेगा आगे चल के फ्यूचर में। सेवा कर है, है जो एक अप्रत्यक्ष कर है, इसे पूरे भारत से क्या हुआ, समाप्त कर दिया गया है। तो देखिए ऐसा कहा जा रहा है फ्रेंड्स कि जो जीएसटी भारत में लागू सभी अप्रत्यक्ष करों को समाप्त करेगा, यानी जितना भी अप्रत्यक्ष कर है उसको समाप्त करने वाला है, और सेवा कर है जो आपका अप्रत्यक्ष कर है, इसलिए इसे फिलहाल समाप्त कर दिया गया है। तो सैंतालीस का correct answer option number A हो जाएगा। अड़तालीस नंबर सवाल को देखिए फ्रेंड्स कि भारतीय संघवाद किस देश की पद्धति पर आधारित है, ठीक है, संघवाद।
देखिए अभी मैं क्वेश्चन बताया था फ्रेंड्स कि संसदीय प्रणाली कहाँ से लिया गया तो ब्रिटिश के संविधान से, और संघवाद करा है ना, तो अड़तालीस का करेक्ट आंसर देखिए संघवाद यानी संघात्मक व्यवस्था। इस तरह से क्वेश्चन पूछा जाता है कि भारतीय संविधान जब निर्माण हुआ था उसमें संघात्मक, कैसा संघात्मक व्यवस्था या संघवाद किस देश के संविधान से लिया गया, तो कनाडा के संविधान से लिया गया, याद रखिएगा। और इसका सभी कॉन्सेप्ट आप लोग क्लियर रखिएगा फ्रेंड्स। पूछा जाता है, पूछ देगा कि मौलिक अधिकार कहाँ से लिया गया है, तो आपका यूएसए अमेरिका से लिया गया है। प्रस्तावना की भाषा कहाँ से लिया, ऑस्ट्रेलिया से लिया गया है। मौलिक कर्तव्य है जो कहाँ से लिया गया है, तो आपका मौलिक कर्तव्य आपका रूस से के संविधान से लिया गया है, ठीक है। समवर्ती सूची कहाँ से लिया गया है, तो आपका ऑस्ट्रेलिया के संविधान से लिया गया है, ठीक है फ्रेंड्स। उसे नीति निदेशक तत्व कहाँ से, तो आयरलैंड के संविधान से। और भारतीय संविधान में जो संशोधन की प्रक्रिया वो कहाँ से लिया गया है, तो अफ्रीका के संविधान से लिया गया है। तो इसका कॉन्सेप्ट आप लोग जरूर क्लियर रखिएगा, इससे एक या दो प्रश्न आपको एग्जाम में आने वाला है बिहार सचिवालय में। चलिए अगला संसाद संसदात्मक शासन व्यवस्था में क्या होता है, तो देखिए इसका ऑप्शन देख लेते हैं फ्रेंड्स। ठीक है, इसमें थोड़ा जूम हो गया फ्रेंड्स। तो क्वेश्चन क्या था फ्रेंड्स कि संसादात्मक, ठीक है, संसदात्मक शासन व्यवस्था में, ठीक है, संसदात्मक शासन व्यवस्था में क्या होता है, तो आपका जो पचास नंबर सवाल है इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। इसमें क्या होता है, न्यायपालिका, ठीक है, इसमें क्या होता है, न्यायपालिका का कार्यपालिका पर, न्यायपालिका के कार्यकाल कार्यपालिका पर नियंत्रण होता है, ठीक है फ्रेंड्स, न्यायपालिका का कार्यपालिका पर नियंत्रण होता है, यही इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। संसाधमक संसदात्मक शासन व्यवस्था में क्या होता है, तो आपका इसका ऑप्शन नंबर ए न्यायपालिका का कार्यपालिका पर नियंत्रण होता है। तो पचास का correct answer option number A हो जाएगा, ठीक है फ्रेंड्स। तो ये भी हम लोग ने पचास प्रश्न देखा फ्रेंड्स। अगर वीडियो अच्छा लगा होगा तो कमेंट करके जरूर बताइएगा, और अब वीडियो इस तरह का चाहिए तो हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा, ठीक है फ्रेंड्स। तो और आप लोग एप्लीकेशन जरूर डाउनलोड कर लीजिएगा फ्रेंड्स प्ले स्टोर से जा करके, नहीं तो इस वीडियो के नीचे जो लिंक दिया हुआ है उस वहाँ से डाउनलोड कर लीजिएगा। उसमें सीजीएल का बहुत सारा प्रैक्टिस सेट है, बिहार दरोगा का है, उसमें जो भी जीके जीएस है फ्रेंड्स वो सीजीएल एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है, टॉपिक वाइज भी दिया हुआ है। एक बार आप लोग एप्लीकेशन डाउनलोड कर करके जरूर पढ़े, फ्री ऑफ कॉस्ट है। तो चलिए नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलते हैं, देखने के लिए thank you, धन्यवाद।